नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव की तारीखें जैसे जैसे नजदीक आती जा रही है, वैसे वैसे ये चुनाव और भी ज्यादा दिलचस्प होता हुआ नजर आ रहा है। ऐसे में उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ की सबसे चर्चित सीट सरोजिनी नगर पर चल रहे विवाद अब निपटाए जा चुके हैं। ऐसे में आपको बता दें कि BJP की मंत्री Swati Singh का BJP ने टिकट काट लिया है। साथ ही साथ उनके पति Dayashankar Singh, जो कि BJP के प्रदेश उपाध्यक्ष हैं, उन्हें भी BJP की तरफ से टिकट नहीं मिली है। और अब लगातार ये चर्चा निकलकर सामने आ रही है कि BJP की मंत्री Swati Singh Samajwadi Party का दामन थाम सकती है। लेकिन वहीं दूसरी दिलचस्प बात यह भी है कि Swati Singh के पति Dayashankar Singh अपनी पत्नी के टिकट कटने से बेहद खुश नजर आ रहे हैं। आइए जानते हैं क्या है ये पूरा मामला, आखिर क्यों अपनी पत्नी के ही टिकट कट जाने से उनके पति इतने खुश है और क्या सचमुच BJP की मंत्री अब Samajwadi Party के साथ होने वाली है। दरअसल BJP ने राजधानी लखनऊ की सरोजिनी नगर विधानसभा सीट पर चल रहे विवाद का निपटारा कर लिया है। वहीं पार्टी से टिकट के लिए पति दयाशंकर और पूर्व मंत्री पत्नी Swati Singh के सामने आने के बाद BJP ने किसी तीसरे व्यक्ति को टिकट देने का फैसला किया। इस दौरान BJP ने लखनऊ की सरोजिनी नगर सीट से राजेश्वर सिंह को अपना उम्मीदवार बना दिया है। दरअसल आज एक रिपोर्ट के मुताबिक ईडी के पूर्व डायरेक्टर राजेश्वर सिंह को टिकट मिलने पर पति Dayashankar Singh ने बताया कि वो बहुत खुश नजर आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि BJP के उम्मीदवार राजेश्वर सिंह को भारी मतों से जीत दर्ज कराने के लिए पूरी ताकत लगाएंगे। इस दौरान Dayashankar Singh ने कहा कि राजेश्वर सिंह भी बलिया से हैं और वो भी वहीं से आते हैं, इसीलिए दोनों के बीच पारिवारिक संबंध भी है। वहीं दयाशंकर ने पति पत्नी की आपसी कलह में हुई लड़ाई की वजह से टिकट कटने की बात से साफ इनकार किया। उन्होंने कहा कि ऐसी बात नहीं है कि पति पत्नी के झगड़े के कारण राजेश्वर सिंह को उम्मीदवार बना दिया गया है। वहीं Dayashankar Singh ने बताया कि BJP पार्टी जिसे समझती है कि चुनाव में जीत वो प्रत्याशी दिला सकता है, उसे ही पार्टी की ओर से टिकट दिया जाता है। हालांकि राजेश्वर सिंह को टिकट देने का फैसला पार्टी ने लिया है। इस दौरान पार्टी ने हमारे लिए भी कुछ अच्छा ही सोचा होगा। पार्टी में टिकट कटने के सवाल पर दयाशंकर ने आगे कहा कि कई परिवारों के टिकट कटे हैं, इनमें कोई तकलीफ वाली बात नहीं है। बता दें कि इससे पहले उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री Swati Singh का कथित ऑडियो वायरल हुआ था, जिसमें वो एक इंसान से अपनी पीड़ा बता रही है। इस बातचीत के दौरान मंत्री Swati Singh ने गंभीर आरोप लगाए थे, जिसमें उन्होंने अपने पति दयाशंकर पर मारपीट और प्रताड़ना के गंभीर आरोप भी लगाए थे।
ऑडियो में अनजान शख्स से बात करते हुए Swati Singh कह रही है कि मेरी थोड़ी स्थिति अलग है, यदि उसे यानी दयाशंकर को पता चलेगा तो वो आदमी मुझको भी मारना पीटना शुरू कर देगा, साथ ही चीजें बहुत खराब हो जाएंगी, लेकिन मैं ये कभी नहीं चाहूंगी कि किसी निर्दोष व्यक्ति के साथ इस तरह की बात हो। अपनी पत्नी यानी कि BJP की पूर्व मंत्री Swati Singh और अपनी खुद का टिकट कट जाने से दयाशंकर बेहद खुश नजर आ रहे हैं और उन्होंने यह कहा है कि सरोजनी नगर विधानसभा सीट से राजेश्वर सिंह को प्रत्याशी बनाने का फैसला पार्टी ने लिया है और ये बिल्कुल सही है। ऐसे में राजेश्वर सिंह को जिताने के लिए वो अपनी पूरी ताकत भी झोंक देंगे। आपको बता दें कि Dayashankar Singh BJP के प्रदेश उपाध्यक्ष है और इससे ठीक कुछ सालों पहले उन्होंने मायावती के लिए एक अपशब्द का प्रयोग किया था, जिसको लेकर उन पर अरेस्ट वारंट भी जारी किया गया था और पिछले चुनाव में उनका BJP ने टिकट भी काट लिया था, जिसके बाद दयाशंकर की पत्नी Swati Singh को BJP की तरफ से टिकट दिया गया और वो जीतकर उत्तर प्रदेश की मंत्री भी बनी। लेकिन इस बार के चुनाव में बिल्कुल उलटफेर होता हुआ नजर आ रहा है, जहां पर दोनों पति पत्नी के टिकटों को काट दिया गया है। जहां एक तरफ Dayashankar Singh BJP पार्टी के इस फैसले से बेहद खुश है, तो वहीं अब दूसरी तरफ ये खबरें और ये चर्चा बनी हुई है कि अब Swati Singh Samajwadi Party का दामन थाम सकती है। उन्हें यह उम्मीद है कि Samajwadi Party अब उन्हें टिकट दिलाएगी। जहां Samajwadi Party को अपर्णा यादव के जाने से लॉस हुआ है, तो वहीं अब Samajwadi Party की ये रणनीति निकलकर सामने आ रही है कि वो Swati Singh को अपने खेमे में लेकर हिसाब बराबर का कर देगी। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में इतना ही है। कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बनी रही news4Nation में। नमस्कार।